हेलो विवर्स, वन्स अगेन वेलकम बैक, आज हम बनाने वाले हैं रेस्टरोंड स्टाइल पाव भाजी तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम आपको इसकी इंग्रीडियन्स बता देते हैं वर सद्सकां सब्सकानी सब्सक्राइल ग्रेट शॉका सब्सक्राइब, भूंट 9 ग्रहांपोर्स, प्रॐं यत्षेट करते हैं, सभीव त्रेंने अनियन जिसको हमने शॉब्सकेंट लिए है इसको भी हमने फाइन चॉप कर लिया है, 150 ग्राम ग्रीन पीस लिये है, 1 कप बटर, 2-3 टेबल स्पून ओईल, पाव भाजी मसाला 3 टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, अध्रक लसं का पेस्ट, 1 टेबल स्पून रेड चिल्ली पावडर, लाल मिर्च पावडर, हाफ टीस्पून टर्मरिक पाउडर वन टीस्पून कसूरी मेथी हाफ कप कोरियंडर लीव्स हरी धनिया फोर तो फाइफ ग्रीन चिलीज हरी मिर्च सॉल्टू टेस्ट लेमन और सर्फ करने के लिए पाउ अब सबसे पहले हम पैंग में ऑईल डाल देंगे ऑईल थोड़ा डालना है हमें 3 टेबल स्पून ऑईल हिलका सा गरम हो जाए तो हम इसमें बटर डाल देंगे बटर की पॉंचेटी हमें जादा डालना है कि इसमें में इंग्रेडियन जो है वो बटर ही है पॉंचेटी हमें डाल देंगे अग्रेडियन डाल देंगे अनियन को अलका सा फ्राय करेंगे एक मिन तक हमने इसे फ्राय कर लिया है अब हम जिंजर कार्लिक पेस्ट डाल देंगे इसमें करेंगे एक मिन तक हम इसे फ्राय करेंगे इसमें तक हम इसे फ्राय करेंगे सबसे पहले हम इसमें कॉली प्लार डालेंगे कॉली प्लार डालके हमें इसे थोड़ा सा भूना है क्याप्सी कम भी डाल देंगे इसे भी फ्राय कर देंगे आप चाहिए इसमें कैरेट भी डाल सकते हैं आपके पसंद की और कोई आपके वेज़िटेबल्स होंगी तो वह भी डाल सकते हैं अब हम इसमें ग्रीन पीस भी डाल लेंगे तो थोगी दिर फ्राय करेंगे ताके थोड़े शॉप्त हो जाएं गल जाएं पस्टान पाल जाएं पस्टान प्राय करेंगे तो यह ले दोग्त आपके राएं अब हम इसमें टोमेटो डाल देंगे अब हम इसमें तर्मरी पौडर डाल देंगे रेड चिली पौडर ग्रीन चिली और सॉल्ट अच्छे से से मिक्स कर लेंगे अब इसे दकार थोड़ी देर पकने देंगे ताकि दल जाए हम इसे चेक कर लेंगे अब अब इसमें हलका सा पानी डाल के इसे गलने देंगे कि अब और आप आप अब करेंगे थोड़ा सब्सक्राइब करेंगे थोड़ा सब्सक्राइब अब हो मिसमें पोटेटो डाल देंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कासूरी मेथी डाल लेंगे पाव भाजी मसाला डाल देंगे अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे एक बार और हम इसे मैश कर लेंगे इसे मैश करना बहुत इंपोर्टन्ट है अब इसे पाली डालेंगे रूड़ा सवर पानी डालेंगे अच्छी तरह से गालेंगे अच्छी तरह बार देंगे क्योंकि शूपने के बाद और गाड़ी होने वाली है अब हम इसमें बटर डाल देंगे अची तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ी देर पकने देंगे यह देखिए हमारी पाव भाजी रेडी है हमें इसे पाव के साथ सर्फ करना है इसलिए हम पहले पाव सेक लेते हैं कि इस तरह से बीच से कट कर लेंगे इस तरह से कट कर लिया हमने अब इसे रख देंगे बटर डाल देंगे इस तरह से हम सेख लेंगे इस साइड से किसे कर लेंगे अब हम सर्फ कर लेंगे यह देखिए हमारी पाव बाजी बनकर रेडी है अगर आप कोई रेसिपी पसंद आई तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए हम से लेखिए क्के लेखिए कर लेखिए झाल चाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो